हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स 27 फरवरी को जितने भी स्टूडेंट, ठीक है, जिनका गणित का पेपर है, तो इस पेपर का आप संपूर्ण हल देख के ही आप बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाइएगा। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे लघुत्तरी दीर्घोत्तरी जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं आपको मैक्सिमम क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपका समय न गंवाते हुए सीधे हम प्रश्न को आप सभी को हल कराते हैं। आप पूरे पेपर को देख सकते हैं, ये पूरा जितने भी ये क्वेश्चन है आप सभी को पूरा डिटेल में हल कराएंगे, तो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए, आपके सामने पहला नंबर का सवाल है कि इस प्रश्न का देखिए, यहाँ पे आपको खंड अ में 20 बहुविकल्पी पहले प्रश्न कराएंगे, इसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन जो रहते हैं उसको भी हल कराने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अब देखिए, समीकरण यक्स स्क्वायर माइनस एक बटा एक सौ चौवालीस बराबर जीरो के हल होंगे, ये एक नंबर का सवाल है। देखिए, इस प्रकार के सवाल को आप कैसे करेंगे बोर्ड के एग्जाम में। देखिए, यक्स स्क्वायर माइनस एक बटा के एक सौ चौवालीस बराबर जीरो, ठीक है। यहाँ से यक्स का मान ज्ञात करना है, तो यक्स स्क्वायर एक सौ चौवालीस को पक्षांतर कीजिएगा तो इधर एक सौ चौवालीस हो जाएगा। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए दोनों पक्षों को वर्गमूल ले लीजिएगा, तो यक्स बराबर क्या होगा, एक का वर्गमूल एक और एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह होता है, लेकिन वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस में आता है, तो इसलिए यक्स का मान क्या होगा, प्लस माइनस एक बटा के बारह होगा। अब आंसर देख लीजिए, तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, आपके सामने अगला दूसरा नंबर का सवाल है कि बिंदु पंद्रह कामा बारह की यक्स अक्ष से दूरी पूछ रहा है, तो ये सवाल तो आपको कई बार करा चुके हैं कि जो यहाँ निर्देशांक दिया जाता है यक्स और वाई होता है, तो यक्स अक्ष से दूरी पूछता है तो वाई वाला मान बताते हैं, तो यहाँ वाई का मान कितना है बारह, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि यदि मसद है पंद्रह कामा बारह बराबर तीन, तो लसा यहाँ पे पूछ रहे हैं पंद्रह कामा बारह का क्या होगा। तो इस प्रकार के सवाल आप कैसे लगाएंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि पहली संख्या पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लसा गुणे मसा होता है। ये फार्मूला तो आपको कई बार बता चुके हैं, अभी तक तो ये रटा गया होगा सवाल में, ठीक है। पहली संख्या पंद्रह गुणे बारह बराबर लसा पूछ रहा है तो लसा गुणे मसा, मसा कितना है तीन है, तीन को पक्षांतर कर लीजिए तो पंद्रह गुणे बारह, तीन नीचे आ जाएगा तो यहाँ पे तीन हो जाएगा, तीन से कटा लीजिए, देखिए तीन के तीन, तीन पाँच पंद्रह, ठीक है, तो बारह पाँच साठ, यानी कि देखिए तीन को यहाँ से पक्षांतर किए हैं तो यहाँ पे लसा कितना आ गया आपका, तो लसा आ गया आपका साठ, ठीक है। अब ऑप्शन में देख लेते हैं कि लसा साठ कहाँ पे दिया है, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को आप एक बार फास्ट मोड में करके जरूर देख के ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है। आपको मैक्सिमम फार्मूला और मैक्सिमम सवाल आपको सेम टू सेम बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। चौथा नंबर का, यदि किसी घटना के न घटने की प्रायिकता एक बटा के तीन है तो उस घटना के घटने की प्रायिकता कितना होगा। यहाँ पे देखिए आपको बस सीधे क्या करना है कि घटना ना घटने की प्रायिकता एक बटा तीन है तो यहाँ पे घटना घटने की प्रायिकता पूछ रहा है। इस प्रकार सवाल आपको जब भी मिले तो एक में से क्या कीजिएगा, जो मान दिया रहेगा उसको घटा लीजिएगा, तो एक बटा के तीन कर लीजिएगा। देखिए तीन के तीन माइनस एक बटा के तीन यानी दो बटा के तीन, यानी घटना घटने की प्रायिकता और प्लस घटना ना घटने की प्रायिकता का दोनों का योग कितना होता है, एक के बराबर होता है। इसलिए आप डायरेक्ट इस सवाल को कैसे लगाएंगे कि एक में से वो जो चीज़ दिया रहेगा घटना घटने की प्रायिकता तो उसको घटा घटा लीजिएगा, ठीक है। तो आपका आंसर दो बटा के तीन हो जाएगा। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स सवाल आप पूरा डिटेल में जरूर देखें और इसको हल करने का भी प्रयास करें। देखिए पांचवा नंबर का सवाल है कि पी एक्स दिए x cube plus x square minus तीन एक्स स्क्वायर माइनस नौ हो तो पी दिया है माइनस दो का मान ज्ञात कीजिए, यानी यहाँ पी दो देने का मतलब ये यक्स का मान दिया है आपका माइनस दो। अब इस समीकरण में आपको क्या करना है कि यक्स के जगह बस माइनस दो रख के हल करना है। देखिए यहाँ पे x cube plus x square minus तीन यक्स स्क्वायर माइनस नौ, यहाँ पे मान रखिए यक्स की जगह पे माइनस दो रखना है तो माइनस दो पे तीन घात, यहाँ माइनस दो पे दो स्क्वायर माइनस तीन गुणे माइनस दो पे स्क्वायर माइनस नौ, इसको हल करते हैं, ठीक है। हल करके देखते हैं मान कितना आता है। देखिए माइनस दो का क्यू करेंगे तो दो दूना के चार दूना के आठ माइनस आठ हो जाएगा, प्लस दो का स्क्वायर दो दूना के चार हो जाएगा। देखिए माइनस के स्क्वायर हमेशा प्लस में होता है, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ देखिए माइनस तीन गुणे दो का स्क्वायर कितना हो चार माइनस नौ। अब यहाँ देखिए माइनस आठ प्लस चार माइनस चार तीन बारह माइनस नौ, प्लस प्लस को जोड़िए माइनस माइनस को आपस में जोड़ लीजिए तो देखिए ये कितना हो जाएगा आठ और बारह बीस और नौ उनतीस, तो माइनस उनतीस प्लस चार घटाएंगे तो माइनस कितना हो जाएगा पच्चीस। चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि पच्चीस कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में देखिए माइनस पच्चीस है, तो ऑप्शन में ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस सवाल को ऐसे लगाना था, आप इन सवालों को जरूर तैयार कर लीजिए एक बार, ठीक है। बोर्ड के एग्जाम देने से पहले इस सवाल को आप जरूर एक बार देख लीजिएगा। छठवां नंबर सवाल है, यदि किसी गोले का आयतन दिया छत्तीस पाई सेंटीमीटर क्यूब तो गोले की त्रिज्या पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ गोले के आयतन का फार्मूला होता क्या है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, गोले का आयतन का फार्मूला लगाएंगे आप। यहाँ पे लगाइए गोले का आयतन कितना होता है, चार बटा के तीन पाई आर क्यू होता है, ये फार्मूला होता है। तो गोले का आयतन कितना दिया है, छत्तीस पाई दिया है।
चार बटा के तीन पाई आर क्यू. देखिए यहाँ पे छत्तीस पाई हो जाएगा, इसको पक्षांतर गुणे तीन, देखिए ये इसको पूरे को पक्षांतर करेंगे तो इधर आके ये भिन्न पलट जाएगा, चार बटा के तीन के जगह क्या होगा, तीन बटा के चार हो जाएगा, और पाई है तो एक बटा के पाई हो जाएगा, यहाँ पे आर क्यू हो जाएगा। देखिए पाई से पाई कट जाएगा, चार के चार नंबर छत्तीस होगा, नौ का तीन में करेंगे नौ तीन सत्ताईस, आर क्यू हो जाएगा। क्यू हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल लें, घनमूल लेंगे, दोनों पक्षों का घनमूल निकालिए, ठीक है। सत्ताईस का घनमूल आप सभी को पता है तीन होता है, यहाँ आर का क्यू का है तो यहाँ पे आर हो जाएगा, यानी कि आर का मान कितना आया, तीन आया, ठीक है। अब सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर जिसमें होगा यानी तीन सेंटीमीटर, तो ऑप्शन देखिए डी वाला ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए सातवां नंबर का सवाल कि समांतर श्रेणी कड़ी में तीन कमा दो कड़ी में तीन कमा तीन कड़ी में तीन का सर्वांतर पूछ रहा है, कितना होगा। तो सर्वांतर आप सभी को पता है कि नज़दीक के जो दो पद रहेंगे अगले पद में से पिछला पद आप घटा लीजिएगा, ठीक है। जब घटाएंगे तो वही मान आपका क्या होगा, सर्वांतर। तो इसका मतलब हुआ कि दो कड़ी में तीन में से क्या करेंगे, कड़ी तीन घटाएंगे, तो यहाँ से कड़ी तीन घटा लीजिए। देखिए दो कड़ी तीन में से कड़ी तीन घटाएंगे तो दो में से यहाँ पे एक छिपा रहा था, दो में से एक गया एक, यानी एक कड़ी में तीन, तो एक दिखाने की आवश्यकता नहीं, सिर्फ कड़ी में तीन आंसर हो जाएगा। यानी दो कड़ी में तीन में से कड़ी तीन घटाएंगे तो कड़ी में तीन होगा। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑप्शन लगाते समय भी ध्यान दीजिएगा कि माइनस में भी मान दिया और प्लस में, तो आपका आंसर जो आ रहा है प्लस में आ रहा है, तो आपका प्लस वाला आंसर सही होगा। अगला देखिए, यदि दो त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी त्रिभुज पी क्यू आर में A B upon Q R बराबर बी सी अपान पी आर बराबर सी ए अपान क्या है पी क्यू है, इसका मतलब दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे, यानी ए बी सी समरूप होगा त्रिभुज पी क्यू आर, तो ये वाला सी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा, ठीक है। देखिए अगला नंबर का सवाल नौ नंबर का। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे कि यदि टेन ए बराबर एक तो cos A plus sine A का होल स्क्वायर का मान ज्ञात करना है। तो अब देखिए इस प्रकार के सवाल को आप बहुत सिंपल तरीका से लगा सकते हैं, बस आपको लगाने का तरीका पता होना चाहिए। देखिए आपको सिखाते हैं कि टेन ए बराबर टेन ए बराबर एक दिया है तो टेन के रूप में एक का मान कितना होता है, तो टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है। टेन से टेन आपका हट जाएगा तो ए बराबर होगा पैंतालीस अंश। अब किसका मान ज्ञात करना है, जिसका ज्ञात करना है यहाँ पर रख लीजिए cos A plus sine A upon क्या होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर, कास ए की जगह पैंतालीस है तो यहाँ पर रखिए कास पैंतालीस अंश प्लस साइन पैंतालीस अंश, होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर बना लीजिए। अब देखिए कास पैंतालीस अंश का मान होता है एक बटा के रूट में दो, का साइन पैंतालीस अंश का मान एक बटा के रूट में टू होता है, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। देखिए आपका हर बराबर है तो अंश एक एक जोड़ेंगे तो दो, यानी दो कड़ी में दो का होल स्क्वायर हो जाएगा। स्क्वायर देखिए दो का स्क्वायर करेंगे चार और कड़ी दो का स्क्वायर करेंगे दो होगा, दो से कटेगा चार तो दो आ जाएगा, तो आंसर कितना होगा दो। तो इस प्रकार का सवाल आपको जब भी नजर आए तो इस तरह आप लगाइएगा तो इसका आंसर कितना होगा दो होगा। तो बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
अगला सवाल दसवां नंबर का देखिए कि किसी टावर की छाया उसकी ऊंचाई की एक बटा के रूट तीन गुनी है तो टावर का उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए कि टावर का उन्नयन कोण क्या होगा, ठीक है। देखिए इस प्रकार के सवाल आप कैसे लगाएंगे, सिंपल तरीका से ये भी आपका सवाल लगता है। बस देखिए आपको क्या करना है, किसी टावर की छाया जो है उसकी ऊंचाई की कितनी गुनी, एक बटा के कड़ी तीन गुनी है। तो पहले तो आप बनाइए टावर है, फिर इसके बाद क्या होगा, इसकी छाया बना लीजिएगा, इसको यहाँ से मिला लीजिएगा। तो किसी टावर की जो छाया है, टावर की छाया ये है, उसकी ऊंचाई कितनी, ऊंचाई मान लीजिए एच है, तो इसकी ऊंचाई की कितनी गुनी छाया है, तो ये छाया है, छाया कितना है इसका, एच गुणे एक बटा कड़ी तीन गुनी, यानी कुल मिला के एच बटा के कड़ी तीन है, ठीक है, ये है। तो यहाँ टावर के उन्नयन कोण पूछ रहा है कि इसका उन्नयन कोण कितना होगा। तो सिंपल सा सवाल होता है, जब थीटा पता हो, लंब पता हो और आधार पता हो तो आपको कौन सा फार्मूला लगाना है, तो टेन थीटा लगाना है। तो टेन थीटा बराबर लंब बटा के आधार लंब एच है, आधार कितना है एच बटा के कड़ी तीन है, बस इसी को हल कर लीजिए, फिर आपका आंसर आ जाएगा। तो टेन थीटा एच गुणे कड़ी में तीन ऊपर चला जाएगा, एच नीचे आ जाएगा, एच एच कट गया, तो टेन थीटा बराबर कड़ी में तीन, तो किसका मान होता है कड़ी में तीन, तो ये होता है टेन के रूप में देखा जाए तो टेन साठ अंश का मान होता है, टेन साठ अंश का, टेन से टेन हट जाएगा, थीटा का मान साठ अंश। ऑप्शन में चलिए देखते हैं थीटा का मान साठ अंश कहाँ पे दिया है, तो ये बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका दसवां का आपका बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर सवाल देखिए ग्यारह नंबर का बहुत सिंपल सा सवाल है, यदि साइन ए बराबर कास ए तो ए का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर तुम याद रख लीजिए कि साइन ए और कास ए जब दो मान आपस में बराबर दिया रहेगा तो इसका मान हमेशा पैंतालीस अंश होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। कम से कम ये तीन चार बार आपको क्वेश्चन करा चुके हैं, आप सभी को पता होगा, ठीक है। देखिए अगला बारह नंबर का कि माध्य, माध्यिका एवं बहुलक के बीच संबंध है, तो ये भी सवाल आपको कई बार बताए हैं कि बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, इसे फार्मूला को याद रखिएगा। अगला देखिए कि बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए यदि त्रिज्यखंड का कोण दिया हो साठ अंश, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार के सवाल आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे देखिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछ रहा है तो इसका फार्मूला आपको कई बार बता चुके हैं कि थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ पर मान रख लीजिए थीटा का मान कितना दिया है, तो थीटा का मान जितना दिया है रखना पड़ेगा आपको। तो थीटा का मान दिया है साठ अंश, तो साठ अंश रखिएगा बराबर तीन सौ साठ और पाई देखिए आपका आंसर जो दिया है पाई के रूप में दिया है ना, तो पाई का मान मत रखिएगा, पाई इसी तरह रहने दीजिएगा। आर का मान कितना दिया है बारह दिया है, तो बारह का स्क्वायर कर लेंगे।
और इसी को हल कर लेंगे और आंसर आपका आ जाएगा। देखिए जीरो से जीरो कटेगा, छः एकम छः, छः छः के छत्तीस, देखिए एक बटा के छः गुणे पाई गुणे बारह के स्क्वायर एक सौ चौवालीस, छः से कटा लीजिए, छः एकम छः, छः दूना के बारह, छः चौके चौबीस, कुल मिला के आपका आ जाएगा चौबीस पाई। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, चौबीस पाई। चलिए ऑप्शन में देखते हैं चौबीस पाई कहाँ पे दिया है, तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, चौबीस पाई सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है चौदह नंबर का, ध्यान दीजिए। दी गई आकृति में यक्स का मान ज्ञात कीजिए यदि डी ई समांतर बी सी दिया है, यानी ये समांतर है इसके, तो यहाँ यक्स का मान ज्ञात करना है। तो थेल्स के प्रमेय के अनुसार क्या होता है, इसके भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो इसका मतलब इसके भुजाओं का अनुपात क्या होता है कि A D upon D B रख सकते हैं। देखिए A D upon D B बराबर इसी तरह A E upon E C, Thales के प्रमेय के अनुसार ये होता है। अब इसके भुजाओं का अनुपात ए डी का मान दिया है तीन और डी बी का मान एक दशमलव पाँच, ठीक है, यहाँ पे रखते हैं, पूरे मान को रख के हल करते हैं। तो देख लीजिए ए डी का मान तीन है और बी डी का मान एक दशमलव पाँच रख लिए यहाँ पे। ए ई का मान कितना है चार दशमलव पाँच और ई सी का मान यक्स है तो यक्स कर लीजिए। अब इसी को हल कर लीजिए, बस तिरिया गुणा कर लीजिए, तीन का इधर देखिए पहले तीन से कटा तीन के तीन, तीन पाँच पंद्रह, जीरो दशमलव पाँच होगा। अब तिरिया गुणा यक्स का एक में करेंगे यक्स हो जाएगा, चार दशमलव पाँच में किसका गुणा करेंगे जीरो दशमलव पाँच से, इसलिए इसका यहाँ पे गुणा करते हैं, इसका यहाँ पे करते हैं। तो यक्स बराबर देखिए पचास पच्चीस, पाँच चौके बीस दो बाईस, एक और दो अंक पे दशमलव, तो दो अंक पे दशमलव लगा लीजिएगा, लगा लीजिएगा। यक्स का मान कितना होगा दो दशमलव दो पाँच। तो ऑप्शन देखिए दो दशमलव दो पाँच कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर पंद्रह नंबर का सवाल देखिए कि किसी बहुपद पी एक्स ग्राफ नीचे दिए गए हैं, तो पी एक्स के शून्यकों की संख्या क्या होगा। तो देखिए ये जो ग्राफ जाता है यक्स अक्ष को जिस जिस बिंदु पर काटता है उतने ही उसके शून्यक होते हैं। तो देखिए एक जगह यहाँ पर काट रहा है यक्स अक्ष को, यहाँ पे और यहाँ पे, तीन जगह काट रहा है, तो इसके शून्यकों की संख्या कितना होगा, तीन होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रकार से ग्राफ देके यदि आपसे आंसर पूछता है तो जैसे समझाएं इसी तरह आप लगा दीजिएगा कि जो ग्राफ रहेगा और यक्स अक्ष को सिर्फ देखा जाता है कि ये यक्स अक्ष है, इसको कहाँ कहाँ पे ये ग्राफ काट रहा है, वही इसका आंसर होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए सोलह नंबर का आप सवाल ध्यान दीजिएगा कि निम्नलिखित में से अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या आप सभी को बार बार बताएं कि जिसका वर्गमूल नहीं निकल पाता है वो अपरिमेय संख्या होता है। जिसे दो देखिए तो पूर्णांक ही परिमेय संख्या होता है। कड़ी पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल निकल जाएगा तो ये भी परिमेय है। उनचास का वर्गमूल निकल जाएगा तो ये भी परिमेय है, लेकिन कड़ी सात का वर्गमूल निकलेगा नहीं, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, अपरिमेय होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अपरिमेय संख्या क्या है, तो डी वाला ऑप्शन सात माइनस कड़ी में सात जो है एक अपरिमेय संख्या होता है।
अगला देखिए कि एक ठोस की विमाई दिया है चार गुणे पाँच गुणे बारह, तो इसका आयतन ज्ञात करना है। तो देखिए इस सवाल में तो कुछ करना ही नहीं है आपको, आयतन जब कहा है बस इसका गुणा कर लेंगे, जो तीनों विमा दिया इसका गुणा कर लेंगे। तो गुणा कर लेंगे, देखिए बारह पचे साठ, साठ का चार में गुणा करेंगे चार छः को चौबीस, दो सौ चालीस। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसमें इस सवाल में आपको कुछ करना नहीं था, न कोई फार्मूले की जरूरत था, न कोई यहाँ पे कुछ जरूरत नहीं था, सीधे आपको गुणा करना था। तो इसका आंसर ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अट्ठारह नंबर देखिए, किसी बारंबारता बंटन का माध्यक दिया है एक सौ सैंतीस इकाई और माध्य दिया है एक सौ सैंतीस दशमलव जीरो पाँच इकाई, तो बहुलक ज्ञात कीजिए। अब देखिए इसका बहुलक ज्ञात करना है तो कैसे बहुलक ज्ञात करेंगे, तो पहले तो बहुलक का फार्मूला आप लिखें, लिखिएगा। देखिए बहुलक बराबर बराबर तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, ये फार्मूला होता है। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए, तीन गुणे माध्यिका कितना दिया है, माद देखिए माध्यिका लिखे या माध्यक लिखे दोनों का मतलब एक ही होता है। तो यहाँ पर लिखिएगा एक सौ सैंतीस माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया है एक सौ सैंतीस दशमलव जीरो पाँच। देखिए अब तीन का गुणा कर, देखिए तीन सात इक्कीस, तितली के नौ दो ग्यारह, तीन के तीन एक चार, चार सौ ग्यारह माइनस इसका गुणा कर लीजिए, देखिए दो पाँच दस दशमलव दो सात चौदह, दो तीन छः एक सात, दो एक एम दो। अब घटा लीजिए चार सौ ग्यारह में से दो सौ चौहत्तर दशमलव एक घटाइए तो यहाँ तो जीरो होगा और दस में से एक जाएगा नौ होगा, दशमलव लगेगा, यहाँ पे बचेगा दस, दस में से चार गया छः, यहाँ भी बचेगा आपका जब हासिल दिया रहेगा तो दस होगा, दस में से सात गया तीन, और यहाँ बचेगा तीन, तीन में से दो गया एक, एक सौ छत्तीस दशमलव नौ जीरो हो जाएगा। तो इसका बहुलक क्या होगा एक सौ छत्तीस दशमलव नौ जीरो। तो चलिए एक सौ छत्तीस दशमलव नौ कहाँ पे दिया, तो ये देखिए आपका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस तरह आप गुणा भाग भी कर सकते हैं। अगला सवाल उन्नीस नंबर का देखिए कि निम्नलिखित बारंबारता बंटन के लिए माध्यिका ज्ञात करना है कि इसका माध्यिका क्या होगा, ठीक है। इस प्रकार के सवाल देखिए आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। बहुत सिंपल सा सवाल होता है, बस लगाने का तरीका आपको आना चाहिए। देखिए यहाँ माध्यिका पूछा है तो यहाँ यक्स का मान दिया है एक जगह और यफ का मान दिया है। इस सवाल को देख लीजिए, लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछता है, आपको बहुविकल्पी में पूछा है और लॉन्ग क्वेश्चन में भी ये सवाल पूछता है। तो जैसे बताएंगे इसी तरह लगाइएगा आप। देखिए यक्स का मान कितना दिया है, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन और साठ। फिर इसके बाद यह बारंबारता चार दिया है, आठ दिया है, बारह दिया है, दस है और सत्रह है, ठीक है। इस प्रकार से हो गया। अब इसका क्या करेंगे, संचयी बारंबारता ज्ञात करना पड़ता है, ठीक है। देखिए इसकी संचयी बारंबारता ज्ञात करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे संचयी, संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता क्या होता है कि एफ को यहीं पे इसके तरफ उतार लेते हैं और फिर इसको आपस में जोड़ देते हैं, आठ चार बारह होगा। फिर इस बारह को बारह में जोड़ लेते हैं, बारह दूना के चौबीस हो जाएगा। देखिए ये बारह दूना के चौबीस हो जाएगा। अब इसको इसमें जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, चौंतीस। चौंतीस को इसमें जोड़ लीजिएगा कितना हो जाएगा, इक्यावन हो जाएगा, ठीक है। आप जोड़ लीजिएगा, ठीक है। इतना काम करने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है। देखिए अगला स्टेप में जो करना रहता है कि यहाँ सिग्मा एफ जो रहता है इसका योग करेंगे, यानी कि इसे एन से दिखाते हैं। इसका योग जब चार आठ बारह दस सत्रह जोड़ेंगे तो आपका जो यहाँ लास्ट में आता है ना यही मान आता है, तो यहाँ पे इक्यावन हो जाएगा, ठीक है। इतना ज्ञात करने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है कि एन बाई टू ज्ञात किया जाता है पहले नंबर पे, तो एन बाई टू यानी कि इक्यावन है तो इक्यावन बटा के दो, अब भाग दे दीजिएगा। देखिए दो दूना के चार, दो पाँचे दस और दो पाँचे दस, यानी पच्चीस दशमलव पाँच। तो पच्चीस दशमलव पाँच से बड़ी संख्या देखिए कौन सा था, पच्चीस दशमलव पाँच से बड़ी संख्या देखेंगे तो चौंतीस होगा। जब ये चौंतीस हो रहा है तो इसी को आप क्या करेंगे, इस तरह घेरेंगे और घेरने के बाद देखिए आपको बताते हैं कैसे ये सवाल लगेगा। बहुत सिंपल सा सवाल ये होता है। देखिए आपका क्या आया कि पच्चीस दशमलव पाँच है तो पच्चीस दशमलव पाँच से बड़ा क्या है, चौंतीस है। तो इसी घेरा में देखेंगे तो यक्स का मान कितना आ रहा है, पचपन है, तो यही क्या हो जाएगा, इसका माध्यिका हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए पचपन दिया है कहीं पे ऑप्शन में, तो ऑप्शन में देखिए आपका क्या है पचपन, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको कभी भी सवाल दे देता है और माध्यिका उसमें पूछता है तो जैसे बताएँ इस तरह आप सवाल को लगा लीजिएगा, ठीक है। तो उसमें जो आपका मान रहेगा यक्स वाले पद में वही इसका माध्यिका हो जाएगा, तो आप सीधे सीधे इसको लगा सकते हैं, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला बीसवां नंबर का देखिए कि यदि एक घटना की प्रायिकता दिया है पी है तो इसके पूरक घटना की प्रायिकता क्या होगा। जब भी ऐसा सवाल मिले तो आपको प्रायिकता दिया रहे और पूरक घटना की प्रायिकता पूछे तो उसको एक में से घटा के बताएगा, तो एक माइनस पी होगा, तो इस सवाल इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से सभी प्रश्न आपको लगा के बताएँ, इन सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए। चलिए अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं, आपको इस सवालों को भी बता देते हैं जिससे आप इन सवालों को एक बार देख लीजिए। अगला देखिए पहला सवाल आपका क्या है कि सभी खंड आपको करना है। पहला सवाल है कि यदि बिंदुओं पाँच का तीन और यक्स माइनस एक के बीच की दूरी पाँच मात्रक है तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखिए आपको यहाँ पे सीधे इसका आंसर दिखा देते हैं जिससे आप इन सभी प्रश्नों को एक बार जरूर देख लीजिए, ठीक है। देखिए खंड ब का जो पहला वाला इसका आंसर क्या होगा कि इस प्रकार से आप सवाल लगाइएगा, दो बिंदु के बीच की दूरी वाला फार्मूला लगाइएगा तो ये होता है कि कड़ी में x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, या इसके अलावा इसी फार्मूला का आप ऐसे भी लिख सकते हैं। यह फार्मूला आपको बताएँ कि x one minus x two का होल स्क्वायर कीजिएगा plus y one minus y two का होल स्क्वायर कर लीजिएगा, ठीक है। इस तरह होल स्क्वायर कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दो बिंदुओं के बीच की दूरी आपको फार्मूला में दिया है कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी पाँच इकाई दिया तो पाँच रखेंगे। यहाँ से आपको जो ये दिया है इसका मान इसमें रख के इसको हल कर लेंगे। फिर यहाँ से कड़ी हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों को वर्ग कर दीजिएगा। जब दोनों पक्षों को वर्ग करेंगे तो पाँच की स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा और यहाँ से वर्ग जैसे ही करेंगे तो ये कड़ी हट जाएगा तो एक्स माइनस पाँच का होल स्क्वायर प्लस सोलह हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या होगा कि ये इसका क्या करेंगे, ए माइनस बी के फार्मूला पे विस्तार करेंगे, यानी इस फार्मूला पे विस्तार करेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर पे, तो A square plus B square minus two A B पे इसको विस्तार कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स सभी सवाल हल किया गया, इसको आपको बता देते हैं, एक बार सरसरी निगाहों से देख लीजिए कि ये क्वेश्चन आ जाता है तो आप ऐसे इन सवालों को लगा सकते हैं, ठीक है। कम से कम समय में ये पूरा पेपर आपको हल करा देते हैं, जिससे पूरे प्रश्न को आप एक बार देख के जाइए, ठीक है। तो देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर पे फार्मूला विस्तार करेंगे तो इसका विस्तार क्या होगा, इतना हो जाएगा और प्लस ये आपका सोलह है तो प्लस सोलह और पच्चीस है तो पच्चीस रहेगा। अब यहाँ से क्या करेंगे कि सोलह और पच्चीस आपस में क्या करेंगे, जोड़ेंगे, मतलब कि पच्चीस से पच्चीस आपका क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो यक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स प्लस सोलह बराबर जीरो। इसका आप क्या कीजिएगा, गुणनखंड कर लीजिएगा। गुणनखंड करने के बाद ये मान आ रहा है, यहाँ से आप पक्षांतर करके यक्स के मान ज्ञात कर लीजिएगा। तो यक्स के जो अभिष्ट मान हो गए आठ हो सकता है या दो हो सकता है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आप पूरा तैयार कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, यहाँ पे देखिए अगला सवाल जो है ख वाला देखिए, यदि बिंदु P x कामा वाई बिंदु A दिया है पाँच कामा एक और B का दिया है एक कामा पाँच से समान दूरी पर हो तो सिद्ध कीजिए कि x बराबर y होगा। तो देखिए इस सवाल को आप यहाँ पे कैसे लगाया गया है, इस सवाल को एक बार देख लीजिए आप और इसे ज़रूर प्रैक्टिस कर लीजिए। देखिए समय आपके पास तो कम है, इसीलिए सभी सवालों को फास्ट रिवीजन के तौर पे बता दे रहे हैं, ठीक है। एक बार बस देख लीजिए, सवाल आपको समझ में आ जाएगा। दिए गए बिंदु में P जो दिया है x कमा वाई, A जो दिया है पाँच कमा एक तथा B का जो दिया है एक कमा पाँच है, तो सिद्ध करना है कि x बराबर y होगा। और जो ये B है यहाँ से समान दूरी पर, देखिए ये A है ये B है, यहाँ पे बिंदु P है, ठीक है। ए का निर्देशांक पाँच कमा एक दे दिया है और इसका दिया है कि एक कमा पाँच दिया है और इसका निर्देशांक यक्स कमा वाई माना गया है, ठीक है। तो ए पी के बीच की दूरी पी बी के बीच की दूरी वाला फार्मूला लगाएंगे, यानी दो बिंदु के बीच की दूरी। अभी जो फार्मूला आपको बताया है कि कड़ी में x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, इस पर क्या करेंगे, इसको विस्तार कर लेंगे आप। फिर यहाँ पे देखिए कड़ी हटाने के लिए क्या होता है कि दोनों पक्षों का वर्ग कर लीजिए। जब दोनों पक्षों के यहाँ पे वर्ग करेंगे, यहाँ पे हिंदी में लिख दिया गया, यहाँ पे जैसे ही वर्ग करेंगे ये कड़ी हट जाता है, कड़ी हट जाएगा। फिर ए माइनस बी के फार्मूला पे इसको विस्तार कर लेंगे सबको। देखिए विस्तार किया गया है, इसको भी इसी तरह विस्तार कर लेंगे। यहाँ से देखिए यक्स स्क्वायर से यक्स स्क्वायर कट जाएगा, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा, दोनों पक्षों में मान बराबर है तो कट जाएगा। इस पच्चीस से ये पच्चीस पूरा कट जाएगा, तो यहाँ से बचेगा दस देखिए यहाँ से बचेगा दस वाई को दस वाई को इधर लाया गया है और यहाँ से क्या है माइनस दो वाई तो माइनस दो वाई एक साइड, मतलब यक्स वाले पद को एक साइड, वाई वाले पद को एक साइड कर लिया गया है। देखिए वाई वाला पद एक साइड है और यक्स वाला पद को एक साइड कर लिया गया है। अब इसको घटाया गया है तो घटाने के बाद आठ यक्स, इसमें से घटाए आठ वाई, आठ से आठ आपका कट जाएगा, यक्स बराबर वाई हो जाएगा, जो कि यही आपको सिद्ध करना था। तो इस सवाल को जब ऐसे सवाल पूछे तो आप इस प्रकार के सवाल को ऐसे लगाइएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने एक सवाल और है ग नंबर का, ये भी दो नंबर का सवाल है कि दी गई आकृति में डी ई समांतर बी सी है तो यक्स का मान आपको ज्ञात करना है। ये भी दो नंबर का सवाल है। तो ऐसा सवाल तो अभी बताएँ कि इसका रेशियो आपस में क्या होता है, बराबर होता है। तो इस सवाल को देखिए कैसे लगाएंगे आप, यहाँ पे लगाया गया है कि आधारभूत समानुपाती प्रमेय से थेल्स प्रमेय के अनुसार कि ए डी बटा के डी बी बराबर ए ई बटा के ई सी हो जाएगा। तो यहाँ पे ए डी और डी बी का मान यहाँ से रख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे दिया है तो ए डी का मान एक्स प्लस वन है और डी बी का मान एक्स माइनस वाई है। यहाँ से ए ई का मान एक्स प्लस तीन है, ई सी का मान एक्स है। तो यहाँ पे मान सभी रख लिया गया है। रखने के बाद इसका इधर तिर्यक गुणा करेंगे तो यक्स स्क्वायर प्लस यक्स हो जाएगा, इधर तिर्यक गुणा करेंगे तो यक्स स्क्वायर प्लस दो यक्स माइनस तीन हो जाएगा और इन दोनों समीकरणों को हल करने के बाद यक्स का मान तीन आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसको हल कर लीजिएगा, ठीक है। कैसे आएगा देखिए यक्स से यक्स आपका कट जाएगा, इसको इधर पक्षांतर कर लेंगे, दो यक्स को इधर पक्षांतर करेंगे तो देखिए यहाँ पक्षांतर करके बता देते रहे, बता दे रहे हैं यक्स इसको इधर लाएंगे तो माइनस दो यक्स हो जाएगा और इधर माइनस तीन बचेगा, घटाएंगे तो माइनस यक्स बराबर माइनस तीन, यक्स माइनस से माइनस कट जाएगा, यक्स बराबर तीन हो जाएगा और यही आंसर यहाँ पे दिया है। अगला सवाल देखिए आपके सामने है, इस सवाल को भी बता देते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या है कि one plus tan square theta one minus sine theta one plus sine theta बराबर एक। ये दो नंबर का सवाल है, कैसे हल करेंगे, सिंपल सा सवाल है आपके लिए। यहाँ पे क्या होता है कि one plus tan square theta, अगले question one minus sine theta one plus sine theta, ये एक फार्मूला होता है। ये फार्मूला आप सभी को कई बार बता चुके हैं कि एक क्वेश्चन ए माइनस बी, एक क्वेश्चन ए प्लस बी, इसे A square minus B square के रूप में लिखा जा सकता है। तो one plus tan square theta, इसको one minus sine square theta कर लेंगे, यानी A square minus B square करेंगे। देखिए one plus tan square theta को सेक स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं, one minus sine square theta को कास स्क्वायर। सेक थीटा और कास थीटा का जो गुणा होता है, यानी कि देखिए sec square theta into cos को क्या लिख सकते हैं, वन अपन सेक, और सेक से सेक कटेगा तो बचेगा एक। और यही आपको क्या करना था, सवाल में सिद्ध करना था। यहाँ पे जितने भी फार्मूला प्रयोग किया गया है सभी फार्मूला आपके बगल में लिखा गया है, ठीक है। तो देखिए आपका सवाल ये भी आपका कंप्लीट हो गया, आप देख लिए होंगे सरसरी निगाहों से एक बार। अगला देखिए कि 14 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त में कोई चाप केंद्र पर 45 अंश का कोण बनाता है, तब त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल बताइए। ये सवाल तो आप लोग कई बार बता चुके हैं कि थीटा बटा के 360 गुणे पाई आर स्क्वायर, ये फार्मूला होता है, इसी फार्मूला पे ये सवाल लगेगा। आर के जगह पर 14 रख दीजिएगा, थीटा की जगह 45 रख के हल कर लीजिएगा। चलिए इसका हल भी दिखा देते हैं आप सभी को।
देखिए यहाँ पे दिया है वृत्त की त्रिज्या आर बराबर चौदह सेंटीमीटर दे दिया, केंद्र पर थीटा का मान पैंतालीस अंश, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल अभी बताया, थीटा बटा तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर, थीटा का मान पैंतालीस अंश तीन सौ साठ गुणे पाई गुणे चौदह गुणे चौदह, फिर यहाँ पे पैंतालीस से तीन सौ साठ आठ बार में कटेगा तो आठ पाई का मान बाईस बटा के सात गुणे चौदह चौदह कर लेंगे और सात से देखिए ये कटा देंगे, सात दूना के चौदह हो जाएगा, दो एक एम दो और दो चौक को आठ हो जाएगा। अब यहाँ से दो दूना के चार होगा, ये दो सात चौदह हो जाएगा, दो से ये कटाएंगे तो ग्यारह बार में और ग्यारह के साथ में गुणा करेंगे सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। इस प्रकार से इस सवाल को आप लगा लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है चार नंबर का, ये भी आप एक बार देख लीजिए सवाल को, दो नंबर का ये भी प्रश्न है। यहाँ पे क्या ज्ञात करना है, माध्य ज्ञात करना है। तो देखिए इस प्रकार से वर्ग अंतराल देगा तो आपको लिखना कैसे है कि एक खाना में लिखिएगा वर्ग अंतराल, दूसरे में लिखिएगा माध्यमान, तीसरा में बारंबारता। देखिए मध्यमान जो होता है इन दोनों का योग करके आधा किया जाता है, यानी कि जीरो प्लस दस बटा के दो करेंगे तो कितना हो, दस बटा के दो और भाग देंगे पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पे पाँच आया। अब देखिए इसके बीच में कितने कितने का अंतर है, तो सब में देखिए दस दस का अंतर है, हर खाना में दस दस का अंतर आएगा, इसलिए कि दस में जीरो घटाएंगे दस होगा, बीस में से दस घटाएंगे तभी पे दस, तीस में से बीस घटाएंगे दस, तो जो यहाँ पे पाँच आएगा सब में दस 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 जोड़ते चले जाइएगा। देखिए पाँच में दस जोड़ेंगे पंद्रह, पंद्रह में दस जोड़ेंगे पच्चीस, पच्चीस में दस जोड़ेंगे पैंतीस, पैंतीस में दस जोड़ेंगे पैंतालीस हो जाएगा। और बारंबारता तो आपके सवाल में दिया है तीन दस ग्यारह नौ सात दिया है। अगला स्टेप जो माध्य ज्ञात करना रहता है तो एक स्टेप और आपको ज्ञात करना रहता है कि एफ गुणे यक्स, यानी कि पाँच के गुणा तीन में यक्स के गुणा एफ वन में करेंगे, पाँच गुणे तीन पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह के दस में करेंगे एक सौ पचास, पच्चीस के ग्यारह में करेंगे दो सौ पचहत्तर, पैंतीस का नौ में गुणा करेंगे तीन सौ पंद्रह और पैंतालीस का गुणा सात में करेंगे तीन सौ पंद्रह। अब देखिए जब माध्य ज्ञात करना रहता है तो सिग्मा एफ ज्ञात करना पड़ता है कि मतलब सभी ये जो बारंबारता दिया रहता है सबका योग करेंगे, यानी तीन दस ग्यारह नौ सात सभी को जोड़ेंगे तो चालीस आ जाएगा। इसी तरह सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करेंगे, यानी सभी पदों का योग ज्ञात करेंगे तो देखिए पंद्रह एक सौ पचास दो सौ पचहत्तर तीन सौ पंद्रह तीन सौ पंद्रह जोड़ेंगे तो एक हज़ार सत्तर हो जाएगा। फिर इसके बाद समांतर माध्य बराबर फार्मूला होता है सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ होता है, तो सिग्मा एफ एक्स का मान दिया है एक हज़ार सत्तर और सिग्मा एफ का मान चालीस, चालीस का इसे कटा लीजिएगा, ये आएगा छब्बीस दशमलव सात पाँच। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, छब्बीस दशमलव सात पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था, ठीक है। देखिए दूसरा नंबर का सवाल, देखिए फ्रेंड्स आपको कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा सवालों को हल कराना, इसीलिए इसका हल जो है इसी को बता दे रहे हैं, ठीक है। उसमें भी कंफ्यूजन होगा तो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, तुरंत आपको आंसर आपको मिलेगा। अब यहाँ से किन्हीं पांच खंडों को हल करना है। पहला सवाल क्या है, इस सवाल को भी ध्यान दीजिएगा। उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदु माइनस एक कामा सात और चार कामा माइनस तीन को मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन के अनुपात विभाजित करता है। तो देखिए इसका फार्मूला आप जरूर याद रखिएगा। एक बार फार्मूला आपको अलग से बता देते हैं कि अंतः विभाजन का फार्मूला क्या होता है। अंतः विभाजन, अंतर विभाजन का फार्मूला यक्स कामा वाई बराबर होता है M one x two plus M two x one upon M one plus M two होता है, कामा। इसी तरह M one y two plus M two y one upon दोनों का योग M one plus M two, ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बस आपको क्या करना रहता है कि यहाँ पे मान रखना रहता है, ये एम वन का मान होता है, ये एम टू का, यहाँ पे x one y one x two y two, बस यहाँ पे मान रख के आप हल कर देंगे, विभाजन वाला निर्देशांक ज्ञात हो जाएगा। तो चलिए इसके आंसर को देखते हैं, ठीक है। देखिए दूसरे नंबर का जो क वाला आप लोगों को बता रहे थे कि मान लेंगे यक्स का वाई है अंतर विभाजन का, यक्स वन का मान माइनस वन, वाई वन का मान सात, यक्स टू का मान चार, वाई टू का मान माइनस थ्री, एम वन का मान जो अनुपात में दिया है दो अनुपात है तीन है सवाल में, तो एम वन का मान दो और एम टू का मान थ्री। अंतर विभाजन का देखिए फार्मूला का सूत्र होता है, इसे जरूर याद रखिएगा कि यक्स बराबर M one x two plus M two x one upon M one plus M two. इसी को देखिए यक्स को अलग लिखा है, वाई को अलग लिखा है, तो उससे कोई मतलब नहीं है, आप दोनों को चाहे साथ में हल करें चाहे अलग अलग कर ले, ठीक है। अब यहाँ पे मान रख के हल किया गया है तो एक मिला है। इसी तरह y का मान करेंगे M one y two plus M two y one M one plus M two. अब यहाँ एम वन का मान दो है, वाई टू का मान माइनस तीन है, एम टू का मान तीन है, तो वाई वन का मान सात है, और M one plus M two यानी दो प्लस तीन, इसको हल करेंगे तीन। इस तरह बिंदु के निर्देशांक कितना हो जाएगा एक कामा तीन। इस फार्मूला का जरूर याद रखिएगा, इस पर सवाल आपका आ सकता है। तो ये आपको कंप्लीट नहीं, ये यक्स का फार्मूला होता है, मतलब वाई का, मतलब संपूर्ण फार्मूला ये होता है, मेन फार्मूला ये है अंतर विभाजन का, ये फार्मूला आपका मेन है, इसे याद रखिएगा। इसी चीज़ को अलग अलग करके लगाया है सवाल में, ठीक है। अब देखिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दूसरा का जो ख है कि समांतर श्रेणी तीन कामा पंद्रह कामा सत्ताईस कामा उनतालीस का कौन सा पद चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस अधिक होगा। तो इस सवाल को भी आप देख लीजिए, इसे भी आप एक बार तैयार कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे प्रथम पद आपका जो श्रेणी में पहला लिखा रहता है वो प्रथम पद होता है, तो प्रथम पद ए बराबर तीन और सर्वांतर निकालेंगे, सर्वांतर निकालना तो आप सभी को आ गया होगा कि अगले पद से पिछला पद घटाएंगे, यानी पंद्रह माइनस तीन करेंगे बारह हो जाएगा। चौवनवा पद मतलब होता है ए एनवा पद, जो फार्मूला होता है A plus N minus one into D, ये फार्मूला मेन होता है। इसी फार्मूला ए चौवन बराबर ए प्लस तो तिरपन हो जाएगा, चौवन में से एक घटा के तिरपन डी हो जाएगा, तो तीन प्लस तिरपन और डी का मान कितना रखा है बारह, तो बारह रख के इसको हल करके इतना आपका आ गया है। तो यहाँ पे माना ए एन बराबर चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस अधिक, सवाल में एक सौ बत्तीस अधिक दिया है, तो ए एन बराबर ए चौवनवा पद प्लस एक सौ बत्तीस कर लेंगे, ठीक है।
तो देखिए ए एन तो आपका चौवनवा पद छः सौ उनतालीस आया तो इसमें एक सौ बत्तीस जोड़ देंगे तो एक सौ बत्तीस जोड़ेंगे तो सात सौ इकहत्तर हो जाएगा। ए एन बराबर फार्मूला होता A plus N minus one into D. तो ए एन जो दिया है देखिए आया कितना है सात सौ इकहत्तर, तो यहाँ पे ए एन की जगह सात सौ इकहत्तर रखें, प्रथम पद तीन दिया है एन माइनस वन और डी का मान बारह दिया तो बारह रखेंगे। यहाँ तीन को पक्षांतर कर तीन सौ इकहत्तर में से तीन घटाएगा तीन सौ अड़सठ होगा, एन माइनस वन इंटू बारह। इस बारह का गुणा में तो पक्षांतर करेंगे तीन सौ अड़सठ बटा के बारह हो जाएगा एन माइनस वन। बारह का भाग तीन सौ अड़सठ सात सौ अड़सठ में देंगे तो चौंसठ बार में कटेगा तो एन माइनस वन। अब एक को इधर कर देंगे तो चौंसठ में ये एक इधर आएगा तो पैंसठ हो जाएगा। तो इस प्रकार से एन का मान कितना हुआ पैंसठ। अतः समांतर श्रेणी का जो पैंसठवां पद है चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है। इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देख लेते हैं। अगला नंबर का सवाल देखिए ग वाला कि एक क्लास टेस्ट में शेफाली के गणित और अंग्रेजी में प्राप्त किए गए अंकों का योग तीस है। यदि उसको गणित में दो अंक अधिक और अंग्रेजी में तीन अंक कम मिले होते तो उनके अंकों का गुणनफल दो सौ दस होता। उसके द्वारा दोनों विषयों में प्राप्त किए गए अंकों का अंकों को ज्ञात करना है कि गणित में कितना अंक और अंग्रेजी में कितना अंक उसने प्राप्त किया था। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, तो जैसे यहाँ पर लगाया गया जैसे समझाएंगे वैसे आप इस सवाल को तैयार कर लीजिए। शेफाली के गणित में यक्स अंक है तो अंग्रेजी में कितना होगा, तो तीस अंक क्या है अधिक है तो तीस में से उसको घटा देंगे तीस माइनस एक्स हो जाएगा। यानी कि गणित में यक्स पा रही है तो अंग्रेजी में तीस माइनस यक्स हो जाएगा। क्यों होगा कि गणित और अंग्रेजी के अंकों का योग वहाँ पे सवाल में दिया है कि तीस है। अब यहाँ प्रश्नानुसार लिखेंगे, प्रश्नानुसार क्या है कि यक्स प्लस दो, ठीक है, और तीस माइनस यक्स माइनस तीन बराबर कितना हो जाएगा दो सौ दस होगा। क्यों होगा कि देख लीजिए सवाल एक बार दिखा देते हैं आप सभी को। जब सवाल एक बार देखेंगे तो यहाँ पे देखिए कि क्लास टेस्ट में शेफाली के गणित और अंग्रेजी में प्राप्त किए गए अंकों का योग तीस है। यदि उसको गणित में दो अंक अधिक मिलता, ठीक है, तो उसके गणित में दो अंक अधिक मिलने का मतलब गणित में यक्स है तो यक्स यक्स प्लस दो हो जाएगा, ठीक है। जबकि उसके अंग्रेजी में तीन अंक कम होते तो अंग्रेजी में जो अंक पा रही है उसमें तीन अंक कम, तो अंग्रेजी में तीस माइनस यक्स है तो उसमें से क्या होगा तीन और कम हो जाएगा। और इसका गुणनफल कितना होता है, इनका गुणनफल देखिए यहाँ सवाल में गुणनफल लिखा भी है, गुणनफल कितना है दो सौ दस हो जाता है। तो यहाँ पे गणित में दो नंबर अधिक हो जा रहा है और जो अंग्रेजी है उसमें तीन नंबर कम हो जा रहा है। इतना होने के बाद इनका गुणनफल दो सौ दस के बराबर दिया है। अब इसको हल करना है, यक्स प्लस दो और तीस में से तीन घटाएंगे सत्ताईस माइनस यक्स बराबर दो सौ दस हो जाएगा। अब यहाँ पे यक्स का गुणा करेंगे सत्ताईस यक्स माइनस यक्स के यक्स में करेंगे यक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो का सत्ताईस में करेंगे चौवन और दो का यक्स करेंगे दो यक्स हो जाएगा।
अब देखिए इसको थोड़ा सही रूप में लिखेंगे तो यक्स स्क्वायर माइनस यहाँ से सत्ताईस में से दो घटाएंगे तो माइनस पच्चीस यक्स और माइनस चौवन, ठीक है, यहाँ से दो सौ दस को इधर ला देंगे, मतलब यहाँ से माइनस कॉमन लिया गया है, ठीक है। यहाँ से यक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस पच्चीस यक्स, दो सौ दस में चौवन घटाएंगे तो एक सौ छप्पन होगा। अब इसका क्या करेंगे, गुणनखंड कर लेंगे। गुणनखंड देखिए, गुणनखंड करने का तरीका आप सभी को बार बार बताया है कि इसमें से एक सौ छप्पन होगा, एक सौ छप्पन को दो ऐसे बराबर भाग में तोड़ेंगे जिसका गुणा करें तो एक सौ छप्पन और जोड़ने घटाने पच्चीस आएगा, तो संख्या क्या है, तेरह और बारह है, ठीक है। इसका गुणनखंड कर लीजिएगा, यक्स माइनस तीन, यक्स माइनस तीन, और इसमें से कॉमन हो जाएगा यक्स माइनस तीन, ये कॉमन हुआ, यक्स माइनस बारह कॉमन हो जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, यक्स माइनस तेरह को जीरो के बराबर दिखाएंगे तो इस प्रकार यक्स का मान तेरह आएगा, यक्स माइनस बारह बराबर जीरो तो यक्स का मान एक बारह आएगा। तो इस तरह यक्स बराबर बारह होगा तो गणित में अंक वो कितना पाएगा, बारह, अंग्रेजी में तब कितना पाएगा, अट्ठारह। लेकिन जब यक्स का मान आप तेरह लेंगे तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, उस कंडीशन में गणित में उसने अंक तेरह नंबर यदि पाता है तो अंग्रेजी में कितना नंबर पाएगा, सत्रह नंबर पाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस ये पूरा आपका सवाल था, ये सवाल आपको बता चुके हैं, इसको एक बार ध्यान से देख लीजिए। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, देखिए घ नंबर का, ठीक है, कि समीकरण दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर तेरह, सात एक्स माइनस दो वाई बराबर बीस को हल कीजिए और वाई बराबर एम एक्स प्लस सात के लिए यम का मान आपको ज्ञात करना है। ये सवाल देखिए आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये सवाल कैसे आपको लगाना नहीं है, बस आप ये दो समीकरण जो दिया रहता है ना, यहाँ पे देख लीजिए, जो यहाँ पे ये दो चर वाले रैखिक समीकरण दिया है, तो इन दोनों को क्या कीजिएगा, पहले हल कीजिएगा। हल करने के बाद यहाँ से यक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिएगा और ज्ञात करने के बाद यहाँ यक्स का मान और वाई का मान रख के हल कर लेना है। तो चलिए पहले इन दोनों समीकरणों को हल करते हैं, देखिए कैसे हल होगा। यहाँ पे घ वाला दिया है कि दो समीकरण दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर तेरह, सात एक्स माइनस दो वाई बराबर बीस, समीकरण नंबर एक, समीकरण नंबर दो है। यहाँ से समीकरण नंबर एक जो है इसमें क्या करेंगे कि आप दो से गुणा कर लीजिएगा, समीकरण नंबर एक में दो से और समीकरण नंबर दो में तीन से गुणा करेंगे। ये इसलिए किया जाता है कि इसमें से कोई एक अक्षर वाला अंक जो होता है बराबर हो जाता है। समीकरण एक में दो से गुणा करना है तो देखिए दो दूना के चार, दो तीन छः, तेरह में दो का करेंगे छब्बीस हो जाएगा। इसी तरह तीन से करना है, तीन सात इक्कीस, तीन दूना के छः और बीस हो जाएगा, तीन का बीस में करेंगे साठ हो जाएगा। समीकरण चार में से समीकरण पाँच को क्या करेंगे, घटाएंगे। तो घटाने के बाद देखिए आपको कितना बचेगा, तो इक्कीस में से क्या, आ, क्या करेंगे, इक्कीस एक्स में से चार एक्स घटेगा तो सत्रह एक्स बचेगा। ये इससे आपको क्या हो जाएगा, कट जाएगा। और यहाँ से साठ और साठ में से छब्बीस घटाएंगे चौंतीस बचेगा। तो यहाँ यक्स बराबर कितना हो जाएगा, चौंतीस बटा के सत्रह हो जाएगा, सत्रह से कटेगा दो आएगा। तो जो यहाँ यक्स का मान लिखा है दो आएगा, ठीक है। अब इस यक्स का मान समीकरण एक या दो किसी में रख के हल कर सकते हैं। तो यहाँ समीकरण एक में रखा है तो समीकरण एक ये है आपका दो एक्स, देखिए दो यक्स के जगह पे दो रखा है तो दो गुणे दो माइनस तीन वाई बराबर तेरह है, तो इसे लिखा गया है। तो देखिए दो दूना के चार हो जाएगा माइनस तीन वाई और बराबर तेरह, तो देखिए चार माइनस तेरह इधर आ जाएगा तो ये वाई वाला इधर आ जाएगा, ठीक है, तो घटेगा तो माइनस नौ और यहाँ से कितना हो जाएगा आपका, ये इधर प्लस आ गया ना, प्लस हो गया तो तीन वाई, अब तीन को पच्छान देगा देखिए कर लेंगे तो माइनस नौ बटा के तीन कर लीजिएगा, यहाँ पे वाई होगा तीन से कटेगा माइनस तीन बार में, तो वाई का मान कितना हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा। यक्स का मान दो और वाई का मान माइनस तीन। अब इसको क्या करना है कि जो आपका समीकरण दिया वहाँ पर रख के हल करना है, जिससे आपको यम का मान पता चल जाए। देखिए हल करने के बाद वाई का मान माइनस तीन आ गया। अब क्या करना है, यक्स बराबर दो वाई बराबर जो माइनस तीन आया इसमें रखेंगे, जो यही समीकरण दिया है यहीं पर रखना है। तो y की जगह पे माइनस तीन, दो यक्स के जगह पे दो रखना है, दो यम प्लस सात, सात को इधर करेंगे दस हो जाएगा, दो यम यम बराबर कितना हो जाएगा माइनस पाँच। तो इस प्रकार से इसको हल करना था। पूरे सवाल को आप देख लिए होंगे एक बार। अगला सवाल देखिए आप, देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, ये वाला समीकरण एक बटा की x minus one upon x plus दस बराबर एक बटा के तीन सौ के मूल होंगे, यानी कि आपको द्विघात समीकरण के अनुसार इसको हल करना है। चलिए इसको हल हल देख लीजिए आप। देखिए ये सवाल है एक बटा की x minus one upon x plus दस बराबर एक बटा के तीन सौ। पहले इसको क्या करें, यक्स प्लस दस का एक में गुणा करेंगे तो यक्स प्लस दस हो जाएगा, यक्स का एक में करेंगे यक्स हो जाएगा। इसका यहाँ पे किया जाता है तो यक्स के यक्स में करेंगे यक्स स्क्वायर प्लस यक्स का दस में करेंगे दस यक्स बराबर एक बटा के तीन सौ। इस यक्स से ये यक्स कट जाएगा तो यहाँ से बचेगा दस यक्स स्क्वायर प्लस दस यक्स बराबर एक बटा के तीन सौ। अब क्या करेंगे, तिर्यक गुणा, देखिए यक्स स्क्वायर प्लस दस यक्स का एक में करेंगे तो यक्स स्क्वायर प्लस दस यक्स हो जाएगा, तीन सौ का दस में करेंगे तो तीन हज़ार हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे यक्स स्क्वायर प्लस दस यक्स होगा, तीन हज़ार को इधर लाएंगे तो माइनस तीन हज़ार बराबर जीरो हो जाएगा। अब इसका क्या करना है कि गुणनखंड करना है, तो गुणनखंड करने का तरीका आप सभी को कई बार सिखा चुके हैं। तो यहाँ तीन हज़ार का गुणा करेंगे तो ये तीन हज़ार आपका हो जाएगा, तीन हज़ार इसको दो ऐसे बराबर भाग में तोड़ना है कि जिसका गुणा करें तो तीन हज़ार आए और जोड़ने घटाने पर दस, तो आपको कितना लेना पड़ेगा, साठ और पचास ले लीजिएगा। साठ का पचास में करेंगे तीन हज़ार होगा और साठ में से पचास घटाएंगे तो दस हो जाएगा। तो यक्स स्क्वायर प्लस क्या लिखेंगे, दस के जगह पे साठ यक्स माइनस पचास यक्स लिखेंगे, साठ में से दस घटाएंगे तो पाँच हो जाएगा, अरे दस हो जाएगा और माइनस तीन सौ बराबर जीरो। यहाँ से देखेंगे तो कॉमन यक्स है तो यक्स प्लस साठ माइनस यहाँ से कितना कॉमन पचास, तो यक्स प्लस साठ बराबर जीरो हो जाएगा। यक्स प्लस साठ अगले क्वेश्चन में यक्स माइनस पचास हो जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, जीरो के बराबर देखिए यक्स का मान यहाँ से ज्ञात कर लेंगे। तो दी गई समीकरण में मूल यक्स का मान जो होगा क्या होगा, पचास हो सकता है या माइनस दस, इसके दो मूल प्राप्त होंगे, जो दो मूल इस प्रकार से आपके होंगे, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, यहाँ से देखिए आपका चार नंबर है, बहुलक ज्ञात करना है तो आपको माध्य, माध्यिका और बहुलक से संबंधित जितने भी सवाल थे आपको बताए हैं। यहाँ निम्नलिखित आंकड़ों में, आंकड़ों से बहुलक ज्ञात करना है, आपको सिखाना है कि बहुलक कैसे ज्ञात करेंगे। तो बहुलक का मतलब क्या होता है कि जो बारंबारता यहाँ पे दिया रहता है ना, बारंबारता में देखिए सबसे बड़ी संख्या क्या है, तो सबसे बड़ी संख्या आठ है, यानी इस वाले को आप घेर लीजिएगा, ठीक है। अब इसको घेरने के बाद देखिए आपको क्या करना है, देखिए अब यहाँ पे क्या होता है कि ये जो होता है मान एफ वन का मान होता है, एफ वन का मान आठ हो जाएगा। यहाँ से स्मॉल एल लिया जाता है, स्मॉल एल का मतलब निम्न सीमा लिया जाता है, तो इन दोनों में, इन दोनों अंक में जो छोटा रहेगा उसको लिया लेंगे, एल का मान हो जाता है। देखिए इसके पहले वाला आठ से पहले जो संख्या आएगा यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, एफ not, F not होता है, और इसके बाद आने वाली संख्या जो होता है ये क्या होता है, एफ टू हो जाता है। क्या होता है, एफ टू। तो इतना चीज़ समझ में आ गया होगा। तो चलिए सवाल को आप लगाते हैं, ठीक है। देखिए अब सवाल देख लीजिए आप कैसे इस सवाल को लगाया गया है, पूरे हल को देख लीजिए आप एक बार। सर्वाधिक बारंबारता आठ है, तब तीन माइनस पाँच बहुलक वर्ग होगा, ये बता चुके हैं। एल वन का मान तीन लेंगे और एफ वन का मान आठ लेंगे, एफ नाट का मान उसके पहले वाला मान, एफ टू का मान उसके बाद वाला, और एच जो दो दिया है, यानी दो देने का मतलब ये जो देता है आपका वर्ग अंतराल जो होता है उच्च सीमा में से निम्न सीमा घटाएंगे, यानी पाँच में से तीन घटा देंगे तो दो हो जाएगा। अब देखिए बहुलक का फार्मूला आप जरूर याद रखिएगा, बहुलक बराबर होता है L plus F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two गुणे एच, ये फार्मूला होता है, इसी फार्मूला में रख के हल करेंगे। तो एल का मान दिया है तीन, तो तीन रखेंगे, प्लस यहाँ पे क्या करेंगे कि एफ वन का मान आठ है तो आठ माइनस सात अपान सोलह माइनस सात माइनस दो गुणे दो कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे करने के बाद अब इसको हल देखिए, आठ में से सात घटाएंगे कितना होगा, एक, एक का गुणा दो में करेंगे दो, देखिए सात दो नौ होगा तो सोलह में से नौ घटाएंगे तो सात हो जाएगा, तो तीन प्लस सात का भाग देंगे तो जीरो दशमलव दो आठ पाँच होगा। अब जोड़ लीजिएगा तो लगभग में ये मान आ जाएगा, ये बहुलक हो जाएगा। तो इसको जरूर आप तैयार कर लीजिए, फार्मूला याद रहेगा तो आप सवाल लगा सकते हैं। बस आपको जो बताएं कि यल का मान क्या लेना है, एफ वन का मान, एफ नाट का मान, एफ टू का मान, एच का मान क्या लेना है, इस चीज़ को बस आप ध्यान दीजिएगा, आप आसानी से सवाल को लगा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आपके सामने तीसरा नंबर का सवाल यहाँ से स्टार्ट होता है कि दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन 216 सेंटीमीटर क्यूब है, संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, प्राप्त ठोस आकृति का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ये सवाल भी आपको कई बार करा चुके हैं, फिर भी इसका आंसर आप देख लीजिए, ठीक है। देखिए इसका जब दिया रहेगा तो पहले घन का आयतन देखिए दिया है 216 सेंटीमीटर क्यूब, और घन का आयतन का फार्मूला देखिए होता है भुजा पे तीन घात, यहाँ पे भुजा को क्या माना गया है ए, तो इसलिए ए पे तीन घात बराबर दो सौ सोलह। अब देखिए ए पे तीन घात बराबर दो सौ सोलह को हम क्या लिख सकते हैं, छः पे तीन घात लिख सकते हैं। तो तीन घात से तीन घात घटेगा तो ए बराबर छः हो जाएगा। या इसी प्रकार से लगा सकते हैं कि दोनों पक्षों का घनमूल ले लेंगे। घनमूल लेने का मतलब कि ये हो जाएगा ए, यहाँ पे तीन घात हो जाएगा, यहाँ पे दो सौ सोलह हो जाएगा। दो सौ सोलह का घनमूल कितना होता है आपका, तो दो सौ सोलह घनमूल होता है छः, और यहाँ से ए निकल जाएगा। तो इस प्रकार से आप लगा सकते थे, या जैसे यहाँ पे लगाया गया है इस तरह लगा लीजिएगा। तो दोनों में से जैसे तरीका आपको पता होगा लगा लीजिएगा। अब छः सेंटीमीटर भुजा वाले दो घनों को मिलाकर बने ठोस की लंबाई क्या हो जाएगा, छः प्लस छः लंबाई में वृद्धि होता है तो छः प्लस छः करेंगे बारह सेंटीमीटर हो जाएगा, जबकि उसकी ऊंचाई छः सेंटीमीटर रहेगा और चौड़ाई भी छः सेंटीमीटर रहेगा। ये कैसे होता है आप सभी को बता चुके हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो आपका ठोस घनाभ बनेगा, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है दो कोष्ठ में L B plus B H plus H L होता है। तो दो एल के जगह पे एल का मान, बी के जगह पे बी का मान, प्लस है तो प्लस, बी के जगह पे बी का मान, एच के जगह पे एच का मान रखेंगे, प्लस एच की जगह पे एच और एल के जगह पे एल रखने के बाद दो, देखिए बारह छक बहत्तर हो जाएगा, छः छड़ा का छत्तीस होगा, बारह छक बहत्तर, दो गुणे बहत्तर, बहत्तर छत्तीस जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी का गुणा दो में कर लेंगे तीन सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। ये सवाल आपको कई बार बता चुके हैं, अभी तक वीडियो देखे होंगे सब सवालों को, तो ये सवाल आपको एकदम रटा गया होगा कि ऐसे सवाल पूछेगा तो कैसे आपको लगाना है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए अगला नंबर जो है आपका अथवा में जो दिया है, देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे कि एक ठोस खिलौने एक ऐसे आकार का है जैसे कि एक अर्धगोले पर एक लंबवृत्तीय शंकु रख दिया गया है। शंकु की ऊंचाई दो सेंटीमीटर और आधार के व्यास चार सेंटीमीटर। इस खिलौने का आयतन ज्ञात कीजिए। ये सवाल आपको सुबह में लगाए थे, लेकिन इस सवाल को एक बार और देख लीजिए, ठीक है। ये सवाल आपको सुबह में, अभी सुबह वाले क्लास में आप सभी को बताए थे, लेकिन इसका आंसर देखिए कैसे लगेगा। अथवा वाला जो है कि दिया गया ठोस खिलौना लंबवृत्तीय शंकु, पहले ऊपर शंकु बनाएंगे, इसके नीचे अर्धगोला संयोजन इस तरह बना देंगे। ये इसका क्या है, ऊंचाई है शंकु की, तो त्रिज्या देखिए ये आपका व्यास दिया है तो त्रिज्या क्या हो जाएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी त्रिज्या ज्ञात करेंगे तो त्रिज्या क्या होता है, व्यास का आधा होता है, तो आर बराबर क्या है चार है, तो ये कितना हो जाएगा दो। इसका मतलब ये जो होगा त्रिज्या क्या होगा, ये दो हो जाएगा, ये भी दो हो जाएगा, ठीक है। त्रिज्या आपका दो पता चल गया। अर्धगोलाकार भाग की त्रिज्या कितना होगा, तो शंकु शंकुआर भाग शंकुआकार भाग की जो त्रिज्या है, तो जो शंकु की त्रिज्या होगा वही अर्धगोले भाग की त्रिज्या दो सेंटीमीटर हो जाएगा। ठोस खिलौने का आयतन जो होगा तो अर्धगोले का आयतन, देखिए अर्धगोले का इसका आयतन प्लस ये पूरे ऊपर के शंकु का आयतन, तो अर्धगोले का आयतन का फार्मूला होता है दो बटा के तीन पाई आर क्यू होता है, प्लस शंकु का आयतन का फार्मूला क्या होता है, एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है।
अब देखिए यहाँ पे दो बटा के तीन, ठीक है, यहाँ से देखिए पाई इसमें भी है, पाई इसमें भी है, दोनों में से पाई आपका बाहर निकाल दिया गया है, तो दो बटा के तीन गुणे आर के जगह पे कितना दिया है, दो है, तो दो पे तीन घात प्लस एक बटा के तीन गुणे आर के जगह पे दो पे स्क्वायर गुणे एच के जगह पे दो है तो दो। देखिए दो, ये दो दुना के चार दुना के आठ होगा, आठ का दो में गुणा करेंगे सोलह बटा के तीन प्लस इसी तरह दो दुना के चार, चार दुना के आठ, आठ बटा के तीन, यहाँ पे कितना हो जाएगा तो सोलह और ये आठ जोड़ लीजिएगा, सोलह आठ जोड़ेंगे चौबीस और चौबीस बटा के तीन तो तीन बटे चौबीस, तो आठ यहाँ पे इसको हल करने के बाद आठ आया, आठ का पाई में तो आठ पाई, तो आठ गुणे पाई का मान तीन दशमलव एक चार रखा गया, गुणा करने के बाद ये आपका आया है पच्चीस दशमलव एक दो। तो इस तरह ठोस खिलौने का आयतन कितना हो जाएगा, पच्चीस दशमलव एक दो सेंटीमीटर की हो जाएगा। तो ये सवाल सुबह में भी पढ़ाए थे, इस बेला भी आप इसको देख के रिवीजन करके जा सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल चौथा नंबर का देख लीजिए कि एक खंभा जिसकी ऊंचाई 30 मीटर पर एक झंडा लगा हुआ है, जमीन पर स्थित किसी बिंदु से झंडे के पाद व शिखर के उन्नयन कोण 45 अंश और 60 अंश है, झंडे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। टोटल छः नंबर का ये सवाल है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए आपको ये सुबह में सवाल इस पक, इस चित्र के माध्यम से आपको सुबह में सवाल बताए थे। तो देखिए ये क्या है आपका कि एक खंभा है, देखिए क्या है आपका, यहाँ से लेके यहाँ तक ये खंभा है, ये आपका खंभा हुआ। फिर इसके ऊपर जो लगा दिया गया है कि खंभे के पाद बिंदु से किसी बिंदु डी की दूरी यक्स मीटर, यानी यहाँ से डी की दूरी कितना यक्स मीटर है, और झंडा ये ऊपर वाला जो भाग क्या है झंडा लगा दिया गया है, ठीक है। ये ऊपर वाला भाग जो है झंडा है, ये नीचे वाला भाग यहाँ से लेके यहाँ तक ये आपका खंभा है, ठीक है, ये ऊपर वाला भाग आपका झंडा हो जा रहा है। तो यहाँ पे आपका क्या है कि झंडे की ऊंचाई एच माना गया और ये जो खंभा की ऊंचाई आपका सवाल में 20 मीटर दिया ही है। अब यहाँ पे जो चीज़ दिया है वो लिखा गया है। देखिए यहाँ पे कोण ए डी सी है, ए डी सी जो दिया है 60 अंश है और बी डी ए सी जो है 45 अंश है और बी सी जो दिया है 20 है और सी डी जो दिया है यक्स है और ए बी जो माना गया है एच है, ठीक है, इतना तो माना गया है, ठीक है। पहले त्रिभुज क्या करेंगे, बी सी डी में चलिएगा तो बी सी डी टेन पैंतालीस अंश बराबर लंब बटा के आधार होता है, तो बी सी बटा के सी डी टेन पैंतालीस अंश का मान एक, बी सी का मान बीस दिया था, यहाँ पे यक्स, यक्स बराबर कितना हो जाएगा बीस मीटर हो जाएगा। अब त्रिभुज बड़े वाले त्रिभुज में चलिएगा ए सी डी में तो टेन साठ अंश ए सी बटा के सी डी, ए सी की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं A B plus B C लिख सकते हैं और सी डी अपने जगह पर रहेगा। टेन साठ अंश का मान कड़ी में तीन होता है तो कड़ी में तीन रखेंगे, ए बी का मान जो झंडे की ऊंचाई एच है और बी सी जो होगा बीस हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि कड़ी में तीन, अब इसको अलग अलग कर लेंगे तो एच बटा के बीस प्लस बीस बटा के बीस रखेंगे तो बीस से बीस कटेगा तो एक हो जाएगा। अब एक को पक्षांतर कर लेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, कड़ी में तीन माइनस वन एच बटा के बीस, बीस का तीन गुणा कर लीजिएगा तो एच बराबर बीस कड़ी में तीन माइनस वन, इसलिए झंडे की ऊंचाई क्या हो जाएगा बीस कोष्ठ में कड़ी में तीन माइनस वन मीटर हो जाएगा। ये सवाल आपको सुबह क्लास में बताए थे, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ एक रिवीजन टाइप आप देख लीजिए जिससे आपके दिमाग पे ये सवाल चलता रहे कि इस, इस टाइप के सवाल आने वाले हैं, ठीक है।
अथवा में सवाल देख लीजिए कि समुद्र तल से 75 मीटर ऊंची लाइट हाउस के शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाज़ों के अवनमन कोण क्रमशः 30 अंश 45 अंश है। यदि लाइट हाउस के एक ही और एक जहाज़ दूसरे जहाज़ के ठीक पीछे हो तो जहाज़ों के बीच की दूरी आपको ज्ञात करना है कि जहाज़ों के बीच की दूरी क्या होगा, ठीक है। देखिए इस प्रकार के सवाल आप कैसे लगाएंगे, तो यहाँ पे दो जहाज़ है, जैसे ए और बी क्या है, दो जहाज़ है, समुद्र में ये है, ठीक है, ये चीज़ जानते रहेंगे समुद्र में। तो समुद्र तल में दो जहाज ए और बी स्थित है, उनके बीच की दूरी क्या माना गया है, वाई मीटर माना गया है, जैसा कि चित्र में यहाँ पे दिखाया गया है। तो ये दो जहाज, इसके बीच की दूरी वाई है। लाइट हाउस की जो ऊंचाई है, लाइट हाउस की ऊंचाई पचहत्तर मीटर सवाल में दिया है, ठीक है, जिसको सी डी मीटर, सी डी बराबर पचहत्तर मीटर दिखाया गया है, तथा उसके शिखर डी से दोनों जहाज़ों के अवनमन कोण, अवनमन कोण का मतलब होता है कि जो यहाँ पे लाइट हाउस है, यहाँ पे बैठा एक व्यक्ति इन जहाज़ों को देख रहा है, तो यहाँ से देखेगा तो ये जो कोण बनाता है, यहाँ से आपका ये वाला जो इस रेखा से बनेगा 45 और यहाँ से ये जो बना रहा है 30 अंश। देखिए 30 बनाएगा तो यहाँ पे 30 बनेगा, एकांतर कोण के नियम से 45 ये तो 45 ये बन जाएगा एकांतर कोण के नियम से। जब भी दो कोण देता है तो दो उसमें त्रिभुज आपके बनते हैं, तो दोनों त्रिभुजों में पहले लिख लीजिए क्या क्या दिया है। ओ डी ए बराबर तीस अंश, ओ ओ डी बी बराबर पैंतालीस अंश, डी ए सी और ओ डी ए तीस अंश, सी बी डी कोण ओ डी बी पैंतालीस अंश, किस नियम से दोनों बराबर है, तो एकांतर कोण के नियम से बराबर है, आपको बता चुके हैं। पहले क्या करेंगे, ए सी डी में चलेंगे, ए सी डी में यानी इस त्रिभुज में चलेंगे, टेन तीस अंश लेंगे, सी डी बटा के ए सी मतलब लंब बटा के आधार, तो सी डी का मान पचहत्तर दिया है तो पचहत्तर रखेंगे, ए सी की जगह क्या, ए सी की जगह पे वाई प्लस एक्स हो जाएगा, यानी कि A B plus B C हो जाएगा। टेन तीस अंश का मान एक बटा कड़ी तीन रखेंगे बराबर पचहत्तर बटा के A B plus B C, यानी कि ये ए बी हो गया, ये बी सी हो गया, इन दोनों का योग होगा, ठीक है। देखिए एक बटा के कड़ी तीन बराबर पचहत्तर बटा के एक्स प्लस वाई, अब तिरिया गुणा करेंगे, एक्स प्लस वाई का एक में करेंगे एक्स प्लस वाई हो जाएगा, और पचहत्तर का कड़ी तीन में करेंगे तो पचहत्तर कड़ी में तीन हो जाएगा। अब इसको समीकरण नंबर एक मान लिया गया है। अब छोटे वाले त्रिभुज में चलेंगे, त्रिभुज बी सी डी में, और यहाँ पे इसके लिए कोण कितना दिया, पैंतालीस, टेन पैंतालीस अंश बराबर सी डी बटा के बी सी बराबर सी डी का मान पचहत्तर दिया है, बी सी का मान यक्स दिया है, तो यहाँ पे क्या करेंगे कि टेन पैंतालीस अंश का मान एक, पचहत्तर बटा के यक्स, यक्स का एक में गुणा करेंगे, यक्स बराबर पचहत्तर मीटर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ समीकरण एक में देखेंगे तो यक्स बराबर पचहत्तर रखने पर यक्स जो ये समीकरण एक यहाँ यक्स की जगह पचहत्तर रखेंगे तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, पचहत्तर कड़ी में तीन है, और इसको पचहत्तर को इधर लाएंगे तो माइनस पचहत्तर हो जाएगा, तो इन दोनों में पचहत्तर कॉमन है तो वाई बराबर हो जाएगा पचहत्तर कोष्ठ में कड़ी में तीन माइनस वन मीटर हो जाएगा। दोनों जहाज़ों के बीच की दूरी कितना हो जाएगा, पचहत्तर कोष्ठ में कड़ी में तीन माइनस वन मीटर होगा। क्यों होगा कि यहाँ पे वाई का मान ही आपको सवाल में ज्ञात करना था, जो कि यहाँ पे आपका आंसर आ गया। तो ये जो सवाल बताएं, इस सवाल को आप जैसे बताएं इस तरह एक बार देख लीजिए सवाल को, ठीक है।
अब देखिए आपके सामने लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इन क्वेश्चनों को भी देख लीजिए। क्या है पांचवा नंबर का कि पिता की उम्र पुत्र की उम्र की पाँच गुनी, दो वर्ष पहले पिता की उम्र पुत्र की आयु की नौ गुनी थी, दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। छः नंबर का सवाल रहता है ये। यहाँ आप क्या करेंगे कि माने कि माना पिता की वर्तमान आयु यक्स वर्ष, तब पुत्र की वर्तमान आयु वाई वर्ष, तो प्रश्न अनुसार तो पहले प्रश्न में यही कह रहा है कि पिता की उम्र पुत्र की आयु की कितनी है, पाँच गुनी, तो ये पिता की उम्र है और पुत्र की आयु की पाँच गुनी। इस प्रकार के सवाल जैसे पिता और पुत्र की आयु वाला सवाल दे तो हमेशा जो गुणा किया जाता है या जोड़ा जाता है वो हमेशा पुत्र में ही किया जाता है, तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। तो पुत्र की आयु में पाँच का गुणा कर लेंगे, समीकरण नंबर एक हो जाएगा। अब दो वर्ष पहले निकालेंगे तो पिता की आयु दो वर्ष पहले क्या रहेगा, तो वर्तमान आयु में से दो वर्ष घटा देंगे। इसी तरह पुत्र की आयु भी दो वर्ष पहले ज्ञात करेंगे तो पुत्र की वर्तमान आयु वाई और वाई में से दो घटा देंगे। अब दूसरी शर्त के अनुसार क्या लिखेंगे कि जो पिता की उम्र है दो वर्ष पहले, दो वर्ष पहले पुत्र की उम्र के कितना गुना है, नौ गुना है, तो यक्स माइनस दो बराबर वाई माइनस दो है, तो इसमें कितना गुणा करेंगे, नौ का। और ये अभी आपको एक कंसेप्ट बताए हैं कि आप हमेशा पुत्र की आयु में ही गुणा कीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे, समीकरण एक से यक्स बराबर पाँच वाई समीकरण दो में आप रख लीजिए, जो यहाँ पे दिया है यक्स बराबर पाँच वाई, तो इसमें क्या करें समीकरण दो में रखना है। तो यहाँ यक्स की जगह कितना रखेंगे, पाँच वाई और माइनस नौ वाई बराबर माइनस सोलह है, तो सोलह है ही। यहाँ से घटाएगा तो माइनस चार वाई बचेगा, यहाँ माइनस सोलह, देखें माइनस से माइनस कट जाएगा, वाई बराबर कितना हो जाएगा, तो वाई बराबर सोलह और चार गुणा में पक्षांतर करेंगे, चार से कटाएंगे कितने बार में, चार बार में, तो वाई का मान आया चार वर्ष, ठीक है। अब क्या करेंगे, समीकरण एक में y बराबर चार रख दीजिएगा, तो समीकरण एक जो है देखिए ये है, इसी में क्या करेंगे कि y की जगह पर चार, तो यक्स बराबर पाँच गुणे y की जगह पर चार रखें तो पाँच चौके बीस, तो इस प्रकार पिता की आयु बीस वर्ष आएगा और पुत्र की आयु चार वर्ष आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये सवालों को आप एक बार देख लीजिए। अब देखिए आपके सामने लास्ट क्वेश्चन, अदम इस सवाल का लास्ट क्वेश्चन है। आपको देखिए एक घंटे में सभी सवालों को करा दिए, यही लिख के कराते सवाल को तो आपको कम से कम दो ढाई घंटा सवाल लगता लिखने में, ठीक है। लेकिन आपके पास समय कम है तो आप फास्ट रिवीजन टाइप इसको देख सकते हैं और देख के बोर्ड के एग्जाम देने चले जाइए, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स आपको बता दें कि आपके पास एकदम लास्ट समय चल रहा है, आप सुबह में पेपर देने जाएंगे तो आपको क्या करना है कि एक चीज़ का बस ध्यान ये देना है कि आपको एक वीडियो आप लोगों को बताएं कि गणित में बिना पास हुए कैसे आप आसानी से पास कर सकते हैं। जिन बहुविकल्पी प्रश्नों का आंसर ना आ रहा हो तो उसमें से कौन सा आंसर एकदम सटीक आंसर आपका आएगा जवाब, वो सभी आपको तरीका बताए हैं। तभी तक नहीं देखे हैं तो आप वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके आप उस ट्रिक को आप एक बार ज़रूर देख लीजिए। आप देख के बोर्ड के एग्जाम में चले जाइएगा, आपको हंड्रेड परसेंटेज वो जो ट्रिक बताएं वर्क करेगा, ठीक है, जिससे आप एक भी प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में छोड़ के ना आएँ।
चलिए आपके सामने लास्ट सवाल, इस सवाल को भी आपको बता देते हैं कि दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योग दिया है 313 मीटर स्क्वायर, यदि उनके परिमापों का अंतर दिया है चार मीटर हो तो दोनों की वर्ग दोनों वर्गों की भुजाएँ ज्ञात कीजिए। तो देखिए दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योग दिया है 313 मीटर स्क्वायर, उनके परिमाप भी दिया, परिमापों का अंतर दे दिया चार मीटर स्क्वायर, तो दोनों की वर्गों की भुजाएँ ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए अथवा वाला सवाल है, तो अब क्या करेंगे, माना वर्गों की भुजाएँ क्या मानेंगे, यक्स और वाई। तो प्रश्नानुसार पहले नंबर वर्ग का क्षेत्रफल आप जानते रहिए कि भुजा का स्क्वायर होता है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। वर्ग का परिमाप क्या होता है, चार गुणे भुजा होता है। तो पहले शर्त में यही कहा है कि वर्गों का क्षेत्रफलों का योग दिया है तीन सौ तेरह, तो पहले वर्ग का क्षेत्रफल यक्स स्क्वायर, दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल वाई स्क्वायर, इन दोनों का योग करेंगे तीन सौ तेरह के बराबर हो जाएगा। तथा दूसरा आपका शर्त है कि उनके परिमापों का अंतर जो दिया है कितना दिया है चार, तो परिमाप क्या होता है, चार गुणे भुजा होता है। तो पहले वर्ग की भुजा यक्स है तो पहले वर्ग का जो परिमाप होगा चार यक्स और दूसरे वर्ग की परिमाप कितना हो जाएगा चार वाई हो जाएगा। अब यहाँ से क्या करेंगे, अंतर जो दिया है चार के बराबर हो जाएगा, इन दोनों में से चार कॉमन ले लीजिएगा, चार से चार कटा दीजिएगा, यक्स माइनस वाई बराबर एक हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों पक्षों को वर्ग कर लीजिएगा, यानी कि यहाँ पे यक्स माइनस वाई बराबर एक है तो दोनों पक्षों को वर्ग कर लेंगे, यक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर बराबर एक स्क्वायर। अब यहाँ पे ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे इसको विस्तार करेंगे तो चलिए देखते हैं कितना होता है। देखिए इसका विस्तार करेंगे तो ए के स्क्वायर प्लस बी के square minus two A B होता है बराबर एक। X square plus Y square बराबर तीन सौ तेरह आया था, इसके पहले जो समीकरण आप बनाए थे वहाँ पे ये आया था x square plus Y square बराबर तीन सौ तेरह। तो यहाँ पे रख लेंगे तीन सौ तेरह, यहाँ पे दो एक्स बराबर वाई, तो यहाँ से क्या करेंगे तीन सौ तेरह यहाँ पे उतारेंगे, एक को इधर लाएंगे और दो एक्स को इधर पक्षांतर कर लेंगे तो दो एक्स हो जाएगा। तीन सौ तेरह में से एक सौ एक घटाएंगे तीन सौ बारह होगा, दो एक्स वाई हो जाएगा, दो को पक्षांतर कर लीजिएगा तो देखिए दो से तीन सौ तेरह कटाइएगा, क्यों कटेगा, यक्स वाई बराबर कितना हो जाएगा तीन सौ बारह बटा के दो गुणा में तो पक्षांतर बटा के दो होगा। देखिए दो से कटा लीजिएगा, देखिए दो एक एम दो, दो पाँच दस, दो छः बारह, तो यही यक्स वाई का मान आया था एक सौ छप्पन। अब देखिए यक्स वाई का मान जब एक सौ छप्पन आ गया तो यहाँ पे यक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर बराबर होता है x square plus Y square बराबर दो एक्स वाई। तो यहाँ x square plus Y square का मान तीन सौ तेरह दिया है, दो एक्स वाई का मान दिया है तीन सौ बारह, ठीक है, अरे तीन सौ बारह दिया है। यहाँ पे इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस हो जाएगा, तो यक्स प्लस वाई बराबर होल स्क्वायर बराबर छः सौ पच्चीस। यहाँ से यहाँ पे स्क्वायर हटाने के लिए दोनों पक्षों का आप कर ही लेंगे तो कर लेंगे तो यक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर है तो यक्स प्लस वाई हो जाएगा, छः सौ पच्चीस का वर्गमूल पच्चीस हो जाएगा। अब समीकरण दो और समीकरण चार देखेंगे और समीकरण दो और समीकरण चार को दोनों को जोड़ देंगे तो x minus y plus x plus y बराबर एक प्लस पच्चीस हो जाएगा। तो देखिए आपको क्या हो जाएगा कि यहाँ से वाई से वाई कट जाएगा, यक्स यक्स कितना हो दो यक्स बराबर छब्बीस हो जाएगा, यक्स बराबर तेरह हो जाएगा। इस यक्स बराबर तेरह का मान क्या करेंगे समीकरण नंबर तीन में रख लेंगे। तो समीकरण नंबर देखिए तीन ये है आपका ना, समीकरण नंबर तीन ये वाला है, यहाँ पे क्या करेंगे रख लेंगे तो तेरह यक्स के जगह पे तेरह रखेंगे और गुणे वाई हो जाएगा बराबर एक सौ छप्पन, तो वाई बराबर एक सौ छप्पन और तेरह गुणा में पक्षांतर करेंगे, तेरह का भाग देंगे बारह बार में। इस तरह वर्गों की भुजाएं कितना हो जाएगा, तेरह और बारह सेंटीमीटर आपका आ जाएगा। ये देखिए ये पूरा आपका संपूर्ण पेपर था जिसको आप सभी को एक घंटे में कम से कम समय में पूरा सवाल हल कराने का प्रयास किए हैं, जिससे देखिए इसको लिख के यदि आप करा हम कराए होते हैं तो आपको कम से कम दो ढाई घंटा से कम पेपर को हल करने में समय लगता, लेकिन आपको इस तरह लगा हुआ सवाल था, इसको आपको बता दिए। बस एक बार इस वीडियो का आप पूरा देख लेंगे। इस प्रकार इस टाइप के यदि सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में आ गए तो आप हंड्रेड परसेंटेज आपको गारंटी देते हैं कि पूरे वीडियो देखे होंगे तो आप पूरे के पूरे सवाल कल करके आएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आपको एक बार और रिवीजन करा देते हैं कि जो ट्रिक वाला मैथ का वीडियो अपलोड किए हैं, आप जाके प्लेलिस्ट से उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। आपको ऊपर ही थंबनेल पे मिल जाएगा कि बिना कुछ पढ़े गणित में कुछ ना आए तो आप 27 फरवरी को लगा सकते हैं। यह ट्रिक हंड्रेड परसेंटेज वर्क करेगा। इस तरह आपको थंबनेल मिलेगा, पीला कलर का होगा थंबनेल। आप उसको देख के एक बार उस ट्रिक को जाके बोर्ड के एग्जाम में जिस प्रश्न का आंसर नहीं आएगा उस पर अप्लाई कर दीजिएगा। हंड्रेड परसेंटेज आपको गारंटी देते हैं कि यदि चार नंबर का सवाल होगा तो जैसे बताऊं उस तरह लिख के आते हैं, दो नंबर कहीं नहीं गया है ना, तो आप बिना पढ़े भी जिस सवालों पे आप दो नंबर तीन नंबर पा जाते हैं बिना मेहनत किए भी, सिर्फ आप दस मिनट का वीडियो देख के, तो आप समझ लीजिए कि अदर स्टूडेंट की तुलना में बहुत आ, कई स्टेप आगे होंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।